Good morning to all. आज की जो वीडियो वो है प्रेडिक्शन की वीडियो। तो जिन बच्चों ने 6 जुलाई को ielts का एग्ज़ाम देना या एग्ज़ाम देने के बारे में सोच रहे हैं या फिल किया हुआ है, तो आप ये प्रेडिक्शन की वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि जो भी मैं प्रेडिक्ट करती हूँ एग्ज़ाम उसी के बेस के ऊपर आता है। तो साथ ही साथ मेरे चैनल को प्लीज़ ग्रो होने में हेल्प कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। तो वीडियो हम स्टार्ट करते हैं।
स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले बात करते हैं लिसनिंग की, कैसे आएगी लिसनिंग जिस जिन बच्चों ने 6 ऑफ जुलाई को ielts का एग्ज़ाम देना या फिर बुक किया हुआ है। पार्ट वन की अगर हम बात करें तो पार्ट वन में फिलअप्स आएंगे, कंडीशन होगी वन वर्ड या फिर कोई भी नंबर आप चूज़ कर सकते हो। लेवल आएगा उसका इजी टू मॉडरेट। जो नंबर वाले क्वेश्चंस होते हैं उसमें रेंट वगैरह पूछा जा सकता है, कॉस्ट पूछी जा सकती है जहाँ पे भी वो रहते हैं, या फिर कोई कार की कॉस्ट पूछी जा सकती है, कितने माइल्स हैं घर उसका ऑफिस से दूर, तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं नंबर के साथ रिलेटेड। पार्ट टू की अगर हम बात करें तो मैप आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, साथ ही साथ शॉर्ट एमसीक्यूज आ सकते हैं। लेवल जो आएगा उसका ईजी आएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं पार्ट थ्री की। पार्ट थ्री में लार्ज एमसीक्यूज आएंगे, 21 टू 30 क्वेश्चंस होंगे, इजी टू मॉडरेट लेवल का होगा, यानी कि फर्स्ट, जो फर्स्ट थ्री क्वेश्चंस होते हैं बहुत ज़्यादा इजी होते हैं, उसके बाद उसका लेवल जो है वो थोड़ा थोड़ा मॉडरेट होता जाता है। तो इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना। पार्ट फोर की अगर हम बात करें तो फिलअप्स आएंगे, वन वर्ड सिर्फ होगी कंडीशन, तो बहुत ही ज़्यादा ये फास्ट हो जाता है लेवल पार्ट फोर का, तो आपने फटाफट से प्रैक्टिस करनी है, प्लेबैक स्पीड से आप प्रैक्टिस कर सकते हो। लेवल आएगा उसका इजी। तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो लिसनिंग इजी आएगी, बट थोड़ी सी फास्ट हो सकती है, यानी कि यूजुअली जो स्पीड होती है वो थोड़ी होती है, लेकिन जिन बच्चों ने 6 ऑफ जुलाई को ielts का एग्जाम देना उसमें लिसनिंग थोड़ी सी फास्ट हो सकती है, लेकिन ईजी आएगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं रीडिंग की। पैसेज वन की तो क्वेश्चंस आ सकते हैं, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, उसकी कंडीशन होगी no more than two words, 1 to 7 questions होंगे इसके साथ रिलेटेड, और साथ ही साथ 8 टू 13 क्वेश्चंस आएंगे, वो आएंगे ट्रू फॉल्स not given के साथ रिलेटेड। लेवल जो आएगा उसका इजी टू मॉडरेट लेवल आएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं पैसेज टू की। Which paragraph contains following information, 14 to 18 questions आएंगे। फिर उसके बाद 19 टू 23 क्वेश्चंस आएंगे, मैच द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, और लास्ट जो क्वेश्चंस होंगे पैसेज टू के वो आएंगे कंप्लीट द समरी 24 से 26, यानी कि 3 क्वेश्चंस आएंगे समरी के साथ रिलेटेड, और लेवल जो उसका आएगा वो आएगा इजी। नेक्स्ट हम बात करते हैं पैसेज थ्री की। पैसेज थ्री में आएंगे choose the correct letter A B C D, यानी कि एमसीक्यू के साथ रिलेटेड 27 टू 31 क्वेश्चंस। फिर उसके बाद येस नो not given के साथ रिलेटेड आएंगे 30 टू 36, और लास्ट वाले जो 4 क्वेश्चंस होंगे वो आएंगे ब्लैंक्स, यानी कि 37 टू 40 क्वेश्चंस। लेवल जो आएगा उसका मॉडरेट लेवल का आएगा। ओवरऑल अगर हम बात करें तो जो रीडिंग आएगी उस दिन वो आएगी मॉडरेट लेवल की। तो सारी चीज़ मैंने बताई दी।
नेक्स्ट हम बात करते हैं राइटिंग की। सबसे पहले बात करते हैं टास्क वन की, कौन कौन से टॉपिक्स आपने प्रिपेयर करने एग्जाम के लिए। टेबल, मैप, लाइन, बार, इन चारों के साथ रिलेटेड कोई भी स्टेटमेंट पूछी जा सकती है एग्जाम में। इन चारों के आपने अच्छे से प्रैक्टिस कर लेनी है। स्टेटमेंट नहीं है, आप गूगल से आ, कर सकते हो, सर्च कर सकते हो। अगर फिर भी नहीं मिल रहा तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो। नेक्स्ट हम बात करते हैं टास्क टू की, कौन कौन से टॉपिक अपने प्रिपेयर करने। फर्स्ट है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Society and government, jobs and employment, fourth TV, music and media, and fifth है हिस्ट्री एंड कल्चर। ये पांच टॉपिक आपने प्रिपेयर करने। इन पांचों में से कोई ना कोई एक स्टेटमेंट ज़रूर श्योरिटी है कि आपको मिलेगी ही मिलेगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चंस की, कैसे क्वेश्चंस आएंगे। फर्स्ट है do the advantages outweigh the disadvantages, क्या एडवांटेजेस ज़्यादा हैं डिसएडवांटेजेस से, दो पैरे बनेंगे। Discuss both views and give your opinion. Next है एग्री और डिसएग्री, यानी कि डू यू एग्री और डिसएग्री, या फिर to what extent do you agree और डिसएग्री। ऐसी स्टेटमेंट्स आएंगी। तो ओवरऑल मैंने बताई दिया हर चीज़ आपको। तो अगर कोई प्रॉब्लम हुई तो मैंने नंबर दिया, वहाँ पे आप मैसेज कर सकते हो। तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करो। Thank you.